पाबलो इसको बार का नाम आपने सुनाई होगा अगर नहीं सुना तो इस एक्स्प्लेशन के बाद आप कभी भी नहीं भूलोगे वो इटीज का बहुती बड़ा कोलंबियें ड्रग लॉड था तो उसी के लाइफ पर लविंग पाप लोगे 2017 की एक हॉलिवड मूवी आज मे आपको एक्स्प्लेशन करने वाला हूँ उसने इतना सब कुछ किया था कि अगर उसकी लिस्ट भी बनाई जाए फिर भी दो ओवस की मूवी बन जाती है उसका फॉल कैसे हुआ वो कैसे बगड़ा गया यही आज की मूवी एक्स्प्लोर करेगी तो अंतक इस वीडियो को ज उसके साथ एक DEA एजन भी था जिसके नामे शेपर यहामारा और और एक में क्यारेटर है वो सब फिर अमेरिका है और उसे होटेल में रखा जाता है पाबलो के खिलाब वरजिनिया सब कवाई देने वाली थी उसने जो भी किया था यह सारी चिज़ों के बारे में उन्हें इसी वज़े से वो अनसेप थी उसे प्रोटेक किया जा रहा था वरजिनिया का सर बहुत ही जाता दुख रहा था तो एस्परिन मांगती है पर DEA एजन ने उसे का यहाँ पर एस्परिन एस ट्रुग ट्रीट किया जाता है इस वज़े से तुम्हें नहीं मिल सकता इस पर व आदमी होर से टकरा किया तो तकलिफ में था तो उसे वो मार डालते है इसके बाद घर में पाबलो की वाइव दिखाए जाती है जिसका नाम है मरिया मरिया स्विंग पूल के बाहर देख रही थी उसका बच्चा पाबलो की आदमी के साथ खेल रहा है उसे बात सही नहीं कुछ में नहीं सुनेगा तो अपने आदमियों से उपात करता है इसको बार ने कुछ एजन्स को मारा था उसकी कुछ फाइल्स थी उसे बर्न करने का काम वो अपने आदमियों को देता है इसके लिए कितने भी पैसे लगे कि सारा कुछ वो फंड करने के लिए रेडी था इ इस तरीके से किसी को भी विलकम नहीं करते हैं, पाबलो ने कहा कि एनिमल्स के लिए है, घर जाते वख सारे एरिया के उन्हें इन्फॉर्मेशन देता है, रात में पाबलो की शानदार पार्टी वर्जिनिया ने अटेंड की, जब पाबलो का आदमी उसे पाबलो को दिखाने के लिए लेकर गया, तो सप्राइस थी, पाबलो से गयता है, तुम टिवी से रियल लाइफ में और भी जादा ब्यूटिफुल लगती हो, वर्जिनिया ने कहा कि तुम्हारे पास को लेकर बहुत सारी बाते चल रहे हैं, पाबलो गयता है, कि पास को लेकर हमें क्या करना है फ्यूचर के बारे में मैं सोचना चाहिए, मैं गरीबो के लिए 2000 घर बनवाने वाला हूँ, इसके बारे में तुम्हें मुसे क्वेशन्स पुछने चाहिए, वर्जिनिया को पाबलो के सारे illegal business के बारे में पता था, पर पाबलो उसे एक जगा पर लेकर रहा है, वहावर व वर्जिनया का हसना बहुत ही पसंद था, उसे पुछता है क्या तुम्हारे शादी हुए है, वर्जिनया कहती कि चॉइस से नहीं, वह अपने हस्बन से डिवास लेना चाहती है, पर उसे डिवास दे नहीं रहा है, पाबलो ने कहा कि मैं तुम्हारी हेल्फ कर सकता हूँ, एक्चुल में यहाँ आने का रिजन कुछ अलगी था, कंट्री के सारे माफिय यहाँ पर आय हुए थे, अब आगे का बिजनेस किस तरीके से करना है, कौन सा एरिया किस का होगा, इसके सारी प्लैनिंग उन्होंने आज बनाई, वर्जेना कहती है, कि आज में इतने डेंजरस लोगों में थी, पर फिर भी उसे बहुत ही सेफ लग रहा था, अब इसके बाद हमें 1982 दिखा जाता है, किस तरीके से पाबलो की ट्रक्स अमेरिका में आया करते थे, कि हमें अब पता चलेगा, रोड के बीच में इक आद में ट्रक्स खड़ा कर दिया, उसके बाद उपर से एरोप लेन आया, और वो हाइवे पर लैंड करता है, नीचे अल्रेटी पाबलो के आद में वेट कर रहे थे, यह जल्दी से बहाब पर पोश्त है, और सारा सामान लेकर आते है, यही सब करते हैं कोई सामान नीचे गिर गया था, और पुलिस को इसके बारे में पता चल जाता है, यह बहुत बड़ा इशू बन गया था, प्रिसेडन को लगता है, इसे सारी यूथ खराब हो जाएगी, इसके खिलाब वो strict action लेने वाले थे, इन सब चीजों को कंट्रोल करने के लिए Agent Shepard को हायर किया गया, वो से गयते हम Estradition Treaty को create करने वाले हैं, जिससे अमेरिका नहीं जन्षे पाबलो का अमेरिका में अरेस्ट करकर, यहाँ पर लेकर आ सकते हैं, और उसे यही पर सजा होगी, ऐसा करना है उस वक्त illegal था, पर फिर भी यह treaty हो create करने वाले थे, इसके बारे में जो पाबलो को पता चलता है, तो इसे लेकर हो meeting लेता है, उसने का कि अगर एक्चुल में हुआ, तो सब बहुत ही ज़्यादा trouble में आ जाएंगे, इसके खिलाफ उन्हें fight करनी पड़ी की, पर इस fight उन्हें inside से करनी है, मतलब अगर वो government का हिस्सा बन पाए, तो बहुत ही base चीज होगी, पहले तो इसे सब लोग मना कर रहे थे, पर पाबलो ने कहा कि अगर politics में जीतना है, तो सबसे important है पैसे है, हमारे पास वो बहुत ज़ादा है, इसके बाद हर एक politician को बहुत सारे पैसे देने लग गए, अगर दो parties कड़ी है, तो दोनों parties को provide करते थे, यानि कि कोई भी जिते उनी की सरकार आएगी, पाबलो की वाइफ नारस थी, क्योंकि उसे पाबलो और वर्जिनिया के बारे में पता चल गया था, पाबलो से promise करता है, कि वर्जिनिया के साथ वो कोई भी relationship नहीं रखेगा, उसका सरा सर जोट था, इसके बाद पाबलो बहुत यह अच्छे से election लड़ा, उसे as a government represented to चुना जाता है, वो जब first time assembly में आया, तो भीना tie के आया था, तो इस बात पर उसे रोक लिया जाता है, वर्जिनिया कहते हैं कि यही हमारी country है, जहाब और लोग क्या करते हैं, इसे कोई भी फरक नहीं बढ़ता, उन्होंने tie पहना है या नहीं, यह ज़्यादा matter करता है, नेकसें में पाबलो वर्जिनया का बैक पैसो से भर रहा था, वर्जिनया को लगा कि पाबलो से पैसे स्मगल करने के लिए कह रहा है, पर पाबलो से कहता है कि यह सारा तुमारे लिए gift है, वो इस बात से बहुत ही खुश हो गई थी, अब 1983 आ गया था, उसने अपनी lifestyle को maintain किया था, और पाबलो उसके लिए बहुत अच्छे-च्छे gift ला कर देता, एक दिन पाबलो अपने बेटे को ट्रक्स दिखा कर कहता है, कभी भी इन्हें try मत करना, कोई तुमें कितना भी force करे, पर तुम कभी भी इसे touch मत करना, हम सिर्फ इसे sell करते हैं, एक दिन वर्जिनया से मिलने के लिए agent shabert पोचता है, उसे बाबलो के operation के वारे में बताने के लिए कह रहा था, पर वर्जिनया उसे कुछ भी पताएगी नहीं, उसे गयती है, तुमारी government इस issue में इसलिए interest ले रही है, कि तुमारी country से सारा पैसा हमारी country में आ रहा है, तुमारी country में बाकी माफिया भी है, उसमें government को कोई भी interest नहीं, वो फिर वहाँ से चले गई, वर्जिनया फिर से पापलो से मिलने के लिए आई हुई थी, पर आज पापलो फिर से assembly में गया हुआ है, उसे अभी अभी जो post मिली थी, इसी को लेकर एक minister ने उसे review पर डाला हुआ था, उसका state उसे छीन लिया जा सकता है, मिनिस्टर ने सब लोगों से कहा कि हमें पता है, कि पापलो अपने पैसे कैसे कमाता है, उसे हम हमारी country को represent करने नहीं दे सकते, पापलो ने सब से कहा कि मेरे खिलाफ किसी के पास भी सबूत नहीं है, इसके opposite में minister को campaign के लिए कैसे पैसे मिले, उसे किस-किस ने fund किया था, इसके बारे में पूरी information मेरे पास है, मिनिस्टर पापलो की सारी बातों का मज़ा गुडाता है, पापलो की बद्नामी देग कर मारियो कोई बात अच्छे नहीं लगती, उसे कहती कि resign कर दो, और तुम कितना बरबात होगे, मारे कहती कि मैं pregnant हूँ, मेरी बेटी को कुछ भी तकलिफ नहीं होनी चाहिए, पापलो कहता है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा, तुम्हारी बेटी को कुछ भी नहीं होगा, रात में अचानक से एक problem आ गया, पापलो ने दो police officer को मारा था, इसके file बाहर निकलाई थी, और इसी के बारे में paper में लिखा गया था, इस newspaper के बारे में किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए, इसलिए पापलो ने अपने आदमियों को कहे कर, जादा पैसे देखकर इस सारे newspaper को खरीदने के लिए कहा, जब ये paper distribute हो रहे थे, तब ये पापलो के आदमियों के गाड़ी पीछे रहती थी, इन्होंने सारे papers उठा लिये थे, पर फिर भी ये news दभी नहीं रही, निउस paper उठाने काई का आदमियों ने सही से काम नहीं किया था, तुस्यों मार डालते है, पापलो को जो minister opposition दे रहा था, सब लोगों के साथ मिलकर पापलो उसे मारने का प्लान बनाता है, एक राज जब पापलो और वर्जिनया डिनर कर रहे थे, तो उसे वो गिफ्ट देता है, वर्जिनया ने उपन किया तो इसमें गन थी, वो बहुत ही ज़ादा डर जाती है, वो कहती कि मुझे यह सब चीज़े नहीं चाहिए, पापलो ने कहा कि यह तुम्हारी safety के लिए है, मैं अब जो भी करने वाला हो, इसके बाद बहुत सारे लोग तुम्हारी दुश्मत बन सकते हैं, तो तुम्हें पकड़ने के बाद torture करेंगे, इससे अचाहिए होगा, कि अगर तुम्हें ओ दिखे, इसके बाद यह तुम अपने आपको गोली मार लेना, वरजिना इस बाद से बहुत ही ज़्यादा disturb हो गई थी, पापलो जब उसे नेकलेज दिता था, तो उसे उसे कुछ भी प्रॉलम नहीं था, वो क्या करता था, इस बात को इनॉर करते दी थी, पर अब जब गंदी है, तो सच्मुश में वो बहुत ही ज़दा डर गई थी, यह मूवी बताती है कि हम जो भी करते हैं, इसके कंसिक्वेंसेस तो हमें भुगद नहीं पड़ते हैं, नेकसिन में पाबलो सिकारियोस के पास आया, यहाँ पर यंग लड़कों को पाबलो के लिए काम करने के लिए रेडी किया जाता था, उन्हें इतने पैसे दिये जाते थे, कि पाबलो के लिए मरने के लिए और मारने के लिए रेडी थे, अब इन्हें ही contract दिया जाता है और यह जाकर minister को मार कराते है यह एक बहुत ही बड़ी news बन गई थी पाबलो का country में रहना मुश्किल हो गया था वो पैनवा में जाकर रह रहा था और अब हमें 1984 दिखाया जाता है उसके कोलंबिया की vice president के साथ meeting चल रही थी वो deal कर रहे थे कि government extradition treaty को allow ना करे जिसे पाबलो को अमेरिका में लेकर जाकर वहाँ पर trial दिया जा सकता है अगर government अपरू नहीं करती तो पाबलो गवर्मेंट को बहुत सारे पैसे देने वाला था पूरी country का लोन वो चुकाने वाला है vice president इसके लिए मना कर रहे थे तो पाबलो ने कहा कि अ पाबलो को मारने के लिए इनाम लगाया गया था तो पाबलो ने भी पूलीस के ऊपर इनाम रखा जो भी पूलीस को मारेगा उसे बहुत सारे पैसे देने वाला था जैसे पूलीस के राइंक हो वैसे और भी ज़ादा हो पैसे देने वाला है इसके बाद पूलीस कहीं भी किसी भी street पर हो लोग उने मारने लग गये कंटरी में सब लोग बहुत ज़ादा डर गए थे पूलीस ने भी इन सब बातों को बहुत ही सिरियस ले लिया उन्होंने भी पाबलो के लिए काम करने वाले बहुत सारे यंगस्टर्स को मार दिया था पाबलो को पकड़ने के लिए पूरी यूनिट ही create की गए इसका ओपरेशन एजेंट शेपर्ड ही देख रहा था पाबलो की लोकेशन ट्रैक करने के लिए पूरा यूनिट था पर लोकल लोग कॉल करकर पाबलो की अलग-अलग लोकेशन बताया करते थे यानि कि वो कभी भी उसे ढून ना पाए एक दिन वर्जिनया को उसके न्यूज चैनल से निकाल दिया जाता है क्योंकि वो पाबलो के साथ है उसके बॉस को धंकी देगर जाती है कि पाबलो सारे ओफिस को उड़ा देगा वो जब नीचे आई तो एजेंट शेपर्ड फिर से उसे मिलता है वर्जिनया से बात करने के बाद उसे पता चला कि उसका जॉब चला गया है तो शेपर्ड उसे कहता है कि अब तुम्हारे पास कोई भी आप्शन नहीं है तुम्हें कहीं भी और जॉब नहीं मिलेगा हमारे साथ कॉपरेट करो और पाबलो के बारे में हमें सब कुछ बता रहा था वहाँ पर उसके लिए लोकल लड़किया भी सप्लाई की जाती थी उसमेंसे एक लड़की ने पाबलो की लोकेशन बता दी और उस पर हमला कर दिया जाता है उन्हें पकड़ने के लिए हिलिकॉप्टर पर पंचे छोड़ देते और उस वज़े से वो क्रैश हो गय पाबलो के जो भी मेन आदमी थे इन सबको एक एक करकर मार दिया जाता है पाबलो ने पर एक रेडियो स्टेशन को यूज करकर पूरी कंट्री को थमकी थी आरजे उसे बुछता है कि क्या तुम सचमुश में पाबलो हो तो पाबलो ने कहा कि यह मैं बात कंफर्म कर सकता आज राज तुमारे स्टेशन और तुमारी फैमिली को सब को में उड़ा दूँगा आरजे भी उसे बहुत डर गया था इसके बाद पाबलो ने कंट्री में हर जगा पर पॉंसपोर्ट किया है पहले तो लोग उस पर गुसा थे उसे पकड़ना चाहते थे पर फिर पाबलो को इसी कंट्री के एक जेल में रहना पड़ेगा पाबलो के इसमें और एक कंडिशन थी कि जेल का अंदर का सारा सप्लाय वो खुद करेगा एक जेल उन्होंने एक फाइस्टर होटेल की तरह ही बनवाय हुई थी अपना सारा ट्रक्स को ओपरिशन यही से अब वो मैनेज कर करती थी एक दिन उसकी बेटी उसे पुछती है आप हमारे साथ घर पर क्यों नहीं रहते मदर बहुत रोती है फादर कहती कि मेरा कैसल है यहां से मैं काम करता हूँ मैं जब चाहे बाहर जा सकता हूँ क्या तो मैं आइसक्रीम खाना है चलो हम आइसक्रीम लेने के लिए चल मैं मिलने के लिए आती है उसे कहती कि प्लीज मुझे हेल्प करो मुझे यहां से निकल जाना है वो कुछ पैसे मांग रही थी पाबलो ने कहा कि मेरे बास कोई भी पैसे नहीं है मैं तुम्हें हेल्प नहीं कर सकता उसने वरजिनया को उसके साथ चलने के लिए कहा था पर उसे मना किया इस वजह सो गुसा है वरजिनया कहती कि मुझे बहुत सारी चीज़ें पता है अगर मैं पताना स्टार्ट करो तुम बहुत ही जादा ट्रवल में आ जाओगे फर बाद में पाबलो को देखकर वो खुदी टर गई वो रोने लग के कहती है मैं किसी को कुछ भी काम करे है इसलिए उन्हें मार डालता है गवर्मेंट को जब पता जला कि पाबलो ने जेल में रहकर किसी का मर्डर किया है तो यह बात बहुत ही बड़ा इशू बन गई वो पाबलो को पकड़ने के लिए आ रहे थे पर पहले ही वहाँ से भाग गया पाबलो और उसके आद लोग गोली चला रहे थे पर बुलेट प्लास की वज़े सो बच जाती है पाबलो की जिन्दगी पुलीस से भागते भागते गुजर रही थे कोई भी सेफ नहीं था एबाद उसकी वाइफ को सही नहीं लगती इसके बारे में बात करते हुए पाबलो ने कहा कि तुम सब ल लोग लो पाबलो जब उन्हें कान्टाक करने की कोशिश करेगङ तब तुम लोग उन्हें पकड़ सकते हो फोन ट्रैक करने से पहले ही दो मेनिट के अंदर उसने फोन रख दिया यानि कि उसकी लोकेशन वो ट्रैक नहीं कर पाए एक दिन पाबलो से रहा नहीं जाता वो अपने बेटों को कॉल कर देता है नीचे स्टीट्स में पुलीस की गाड़ी अल्रेडी खुम रही थी उसकी एप्रॉक्जिमेट लोकेशन वोने पता जलने लगे तो वही पर वो घुमने लगे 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 पुलीस पाबलो को खिड़की में देख लेता है वो जल्दी से उसके रूम में पहुच गये और वही पर उसे मार डालता है वरजिनिया ने जो भी किया ये सब इसके साथ आज का वीडियो हम खतम करते हैं अगर आपको एक्स्पिनेशन अच्छा लगा तो प्लीज से लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बहुत सारी मुविज लेकर आता रहे तो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन अगलॉड था तो उसके लाइफ पर लविंग पाप लोगे 2017 की एक हॉलिवड मुवी आज में आपको एक्स्पिन करने वाला हूं उसने इतना सब कुछ क्या था कि आगर उसके लिस्ट भी बनाई जाए फिर भी दो अवर्स की मुवी बन जाती है उसका फॉल कैसे हुआ वो एक जेनरल लिस जिसका नाम था वर्जिनिया यह पता रही थी वो पहले पावलो की गल्फरेंड हुआ करती थी हमें 1993 दिखाय जाता है वर्जिनिया अपनी कंट्री में सेफ नहीं थी वहाँ से भाग रही थी उसके साथ एक डीए ए एजन्ट भी था जिसका नाम है शेपर यह हमारा और एक मेन क्यारेटर है वो सब फिर अमेरिका है और उसे होटेल में रखा जाता है पावलो के खिलाब वर्जिनिया सब गवाई देने वाली थी उसने जो भी किया था यह सारी चीज़ों के बारे में उन्हें बताने वाली थी इसी वज़े से वह अंसेप थी उसे अन्यासे प्रोटी किया जा रहा था वर्जिनिया का सर बहुत ही जाता दुख रहा था तो एस्परिन मांगती है पर दिये एजेन ने उसे कहा कि यहां पर एसपर ड्रॉक्त ट्रीट क्या जाता है इस वोज़े से तुम्हें नहीं मिल सकता इस पर वर्जिनिया वह यह बहु में पाबलो की वाइव दिखाए जाती है, जिसका नाम है मरिया, मरिया स्विंग पूल के बाहर देख रही थी, उसका बच्चा पाबलो की आत्मी के साथ खेल रहा है, उसे बात सही नहीं लगती, वो पाबलो से यह थी है, कि मैंने तुम्हें बहुत बार बता है, कि अपनी फ फाइल्स थी, उसे बन करने का काम वो अपने आदमियों को देता है, इसके लिए कितने भी पैसे लगे, यह सारा कुछ वो फंड करने के लिए रेडी था, इसके बाद हम वरजिनाओ को उसके पास आता देख सकते हैं, वो एक जनरलिस थी, तो उसका आज इंटर्यू लेने क पाबलो के आदमियों के गंस युजरा देखकर बहुत ही तर जाती है, पाबलो भी उसे लेने के लिए आया हुआ था, पर उसे लगा कि उसका वो सर्वंट है, तो गहती है, कितने सारे गंस यहां क्यों है, तुमने मुझे तर आती है, इस तरीके से किसी को भी वेलकम नहीं करते हैं पाबलो ने कहा कि animals के लिए है लर जाते वट सारे area के उन्हें information देता है रात में पाबलो की shantar party वरेजिने ने अटेंड की जब पाबलो का आदमी उसे पाबलो को दिखाने के लिए लेकर गया तो surprise थी पाबलो से यहता है तुम टिवी से रियल लाइफ में और भी जादा ब्यूटिफुल लगती हो वर्जिनिया ने कहा कि तुम्हारे पास्ट को लेकर बहुत सारी बाते चल रही है पाबलो गहता है कि पास्ट को लेकर हमें क्या करना है फ्यूचर के बारे में हमें सोचना चाहिए मैं गरीबों के लिए 2000 घर बनवाने वाला हूँ इसके बारे में तुम्हें मुझसे questions पुछने चाहिए वर्जिनिया को पाबलो के सारे illegal business के बारे में पता था पर पाबलो उसे एक जगा पर लेकर रहा है वाब और वर्जिनिया ने सारे करीब बच्चों को देखा उनके लिए पाबलो एक घर बनाने वाला है तो इस बात उसे बहुत ही अच्छी लगती है वही से वर्जिनिया ने डिसाइड कर लिया था उसे कुछ भी फरक नहीं पड़ता किस तरीके से पाबलो अपने पैसे कमाता है वने यूज कैसे करता है यह important है नेक्स इन में ये दोनों एक date पर आए पाबलो को वर्जिनिया का हसना बहुत ही पसंद था उसे पुछता है क्या तुम्हारे शादी हुए है वर्जिनिया कहती कि choice से नहीं तो अपने हस्बन से डिवास लेना चाहती है, पर उसे डिवास दे नी रहा, पाबलो ने कहा कि मैं तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ, इसके बाद वर्जिनिया के डॉक्टर हस्बन को बीच ओपरेशन से उठवा कर, जबरदस्ती डिवास पेपर पर साइन करवाय जाते है, व बागे का बिजनेस किस तरीके से करना है, कौन सा एरिया किस का होगा, इसके सारी प्लैनिंग उन्होंने आज बनाई, वर्जिना कहती है, कि आज में इतने डेंजरस लोगों में थी, पर फिर भी उसे बहुत सेफ लग रहा था, इसके बाद हमें 1982 दिखा जाता है, किस तरीक और पुलिस को इसके बारे में पता चल जाता है, एक बहुत बड़ा इशू बन गया था, प्रिसेडन को लगता है, इससे सारी यूथ खराब हो जाएगी, इसके खिला वो स्ट्रीक्ट एक्शन लेने वाले थे, इन सब चीजों को कंट्रोल करने के लिए एजन शेपर को हाय किया गया, वो से गयते हम इस्ट्राइडेशन ट्रीटी को क्रेट करने वाले हैं, जिसे अमेरिका नहीं जन से पाबलो का अमेरिका में अरेस्ट करकर, यहाँ पर लेकर आ सकते हैं, और उससे यही पर सजा होगी, इसके बारे में जो पाबलो को पता चलता है, तो इसे लेकर कि अगर politics में जीतना है, तो सबसे important है पैसे है, हमारे पास हो बहुत जादा है, इसके बाद हर एक politician को बहुत सारे पैसे देने लग गए, अगर दो parties खड़ी है, तो दोनों parties को provide करते थे, यानि कि कोई भी जीते उनी की सरकार आएगी, जोब politicians के लिए party चलती थी और रात में स पाबलो की wife नारास थी, क्योंकि उसे पाबलो और वरजिनिया के बारे में पता चल गया था, पाबलो से promise करता है, कि वरजिनिया के साथ वो कोई भी relationship नहीं रखेगा, उसका सरा सर जोट था, इसके बाद पाबलो बहुत ये अच्छे से election लड़ा, उसे as a government represented to चुना जाता ह वो जब first time assembly में आया, तो भीना tie के आया था, तो इस बात पर उसे रोक लिया जाता है, वरजिनिया कहती कि यही हमारी country है, जहाब और लोग क्या करते है, इसे को भी फरक नहीं बढ़ता, उन्होंने tie पहना है या नहीं, यह ज़्यादा matter करता है, नेकसिन में पाबलो वरज style को maintain किया था, और पाबलो उसके लिए बहुत अच्छे अच्छे gift इसला कर देता, एक दिन पाबलो वने बेटे को drugs दिखा कर कहता है, कभी भी इन्हें try मत करना, कोई तुमें कितना भी force करे, पर तुम कभी भी इसे touch मत करना, हम सिर्फ इसे sale करते हैं, एक दिन वरजिनिया पाबलो से मिलने के लिए एजेंट शेवर्ट पोस्त है, उसे बाबलो के operation के वारे में बताने के लिए कह रहा था, पर वरजिनया उसे कुछ भी पताएगी नहीं, उसे गयती है, तुमारी कंट्री से सारा पैसा हमारी कंट्री में आ रहा है, तुमारी कंट्री में बाकी पिया है, उसमें government को कोई भी interest नहीं, वो फिर वहाँ से चले गई, वरजिनया फिर से पाबलो से मिलने के लिए आई हुई थी, पर आज पाबलो फिर से assembly में गया हुआ है, उसे अभी अभी जो post मिली थी, इसी को लेकर एक minister ने उसे review पर डाला हुआ था, उसका state उसे छीन लिए आजा सकता है, minister ने सब लोगों से कहा कि हमें पता है कि Pablo अपने पैसे कैसे कमाता है, उसे हम हमारी country को represent करने नहीं दे सकते, पाबलो ने सबसे कहा कि मेरे खिलाफ किसी के पास भी सबूत नहीं है, इसके opposite में minister को campaign के लिए कैसे पैसे मिले, उसे किस-किस ने fund किया था, इसके बारे में पूरी information मेरे पास है, minister पाबलो की सारी बातों का मज़ा गुडाता है, पाबलो की बदना में देख कर मारियो कोई बात अच्छे नहीं लगती, उसे कहती कि resign कर दो, और तुम कितना बरबात होगे, मारिया कहती कि मैं pregnant हूँ, मेरी बेटी को कुछ भी नहीं चलना चाहिए, इसलिए पाबलो ने अपने आदमियों को कहे कर, जादा पैसे देखकर इस सारे newspaper को खरीदने के लिए कहा, जब ये paper distribute हो रहे थे, तब ये पाबलो की आदमियों की गाड़ी पीछे रहती थी, इन्होंने सारे papers उठा लिये थे, पर फिर भी ये news दभी भी नहीं रही, निउस्पेपर उठाने काई काई का आदमी ने सही से काम नहीं किया था, तुस्यों मार डालते है, पाबलो को जो मिनिस्टर और ओपोजिशन दे रहा था, सब लोगों के साथ मिलकर पाबलो उसे मारने का प्लान बनाता है, एक राज जब पाबलो और वरज पाबलो जब उसे नेकलेस देता था, तो उसे उसे कुछ भी प्रॉलम नहीं था, वो क्या करता था, इस बात को इनौर करते दी थी, पर अब जब गंदी है, तो सचमुश में वो बहुत ही ज़दा डर गई थी, ये मूवी बताती है कि हम जो भी करते हैं, इसके कंसिक्वें पाबलो का कंट्री में रहना मुश्किल हो गया था, वो पैनवा में जाकर रह रहा था, और अब हमें 1984 दिखाया जाता है, उसके कोलंबिया की वास प्रेसिडेंट के साथ मिटिंग चल रही थी, वो डिल कर रहे थे कि गवर्मेंट एक्स्टेडिशन ट्रिटी को अलाव ना करें, जिसे पाबलो को अमेरिका में लेकर जाकर वहाँ पर ट्रायल दिया जा सकता है, अगर गवर्मेंट अपरू नहीं करती, तो पाबलो गवर्मेंट को बहुत सारे पैसे देने वाला था, पूरी कंट्री का लोन वो चुकाने वाला है, वाइस प्रेसिडेंट इसके लि मिलने के लिए कोलंबिया में आ जाता है, वजजेना कहती है कि आज कल मुझे बहुत सारे लोग फॉलो करे रहे हैं, उसे थोड़ा भी सेफ नहीं लगता, उसे कहती कि तुम्हें सब कर क्या रहे हो, पाबलो ने कहा कि इसमें मेरा कोई भी फॉल्ड नहीं है, गवर्मेंट मुझे अच्छी तरीके से ट्रीट नहीं किया, तो ने इसका अंजाम भुगतना पड़ेगा, वजजेना को अपने साथ लेकर जाना चाता था, पर उसे मना कर देती है, इसके बाद हम देख सकते हैं कि पाबलो ने कंट्री में बहुत सारे इंफुलेंशल लोगों को मार दि के, कंट्री में सब लोग बहुत ज़दा डर गए थे, पुलिस ने भी इन सब बातों को बहुत ही सिरियस ले लिया, उन्होंने भी पाबलो के लिए काम करने वाले बहुत सारे यंग्स्टर्स को मार दिया था, पाबलो को पकड़ने के लिए पूरी यूनिट ही क्रियेट की है, उसके बॉस को धमकी देगर जाती है कि पाबलो सारे ओफिस को उड़ा देगा, वो जब नीचे आई तो एजेंट शेपर्ड फिर से उसे मिलता है, वरजी ने उसे बात करने के बाद उसे पता चला कि उसका जॉब चला गया है, तो शेपर्ड उसे गयता है कि अब तुम पाबलो आज कल जंगल में छूप रहा था, वहाब और उसके लिए लोकल लड़किया भी सप्लाई की जाती थी, उसमेंसे एक लड़की ने पाबलो की लोकेशन बता दी, और उस पर हमला कर दिया जाता है, उन्हें पकड़ने के लिए हिलिकॉप्टर सेगरा आय हुए थे, पाबलो के जो भी मेन आदमी थे, इन सबको एक-एक करकर मार दिया जाता है, पाबलो ने पी एक रेडियो स्टेशन को यूज करकर पूरी कंट्री को थमकी थी, आरजे उसे बुशता है कि क्या तुम सचमुश में पाबलो हो, तो पाबलो ने कहा कि मैं बात कंफर्म कर सकता आजरा तुम्हारे स्टेशन और तुम्हारी फैमिली को सबको में उड़ा दूँगा, आरजे बे उसे बहुत डर गया था, इसके बाद पाबलो ने कंट्री में हर जगा पर पॉंसपोर्ट किया, पहले तो लोग उस पर गुस्सा थे, उसे पकड़ना चाते थे, पर फिर प पाबलो को इसी कंट्री के एक जेल में रहना पड़ेगा, पाबलो के इसमें और एक कंडिशन थी कि इस जेल का अंदर का सारा सब लाई वो खुद करेगा, ये जेल उन्होंने एक फाइस्टार होटेल की तरह ही बनवाय हुई थी, अपना सारा ट्रॉक्स का ओपरिशन यही नहीं रहते, मदर बहुत रोती है, फादर कहती कि मेरा कैसल है, यहाँ से में काम करता हूँ, मैं जब चाहे बाहर जा सकता हूँ, क्या तो मैं आइसक्रीम खाना है, चलो हम आइसक्रीम लेने के लिए चलते हैं, वो अपनी बेटी को लेकर बाहर जाने के लिए अलाउ कर रह दिया है, उसे कहती कि प्लीज मुझे हेल्प करो, मुझे यहाँ से निकल जाना है, वो कुछ पैसे मांग रही थी, पाबलो ने कहा कि मेरे बास कोई भी पैसे नहीं है, मैं तुम्हें हेल्प नहीं कर सकता, उसने वरजिनया को उसके साथ चलने के लिए कहा था, पर वरजिन पाबलो के अपने पाबलो के साथ मिंटिंग चल रही थी, पाबलो को उसके बिजनेस का जो भी कड मिलता था, उसे जाधा अब वो पाना चाता था, उसके पाबलो का शक था कि शायद ओपोसिट गैंग के साथ वो काम करे, इसलिए उन्हें वो मार ढालता है, गवर्मेंट क एक पर बूलो कोई भी सेफ नहीं था यह बात करते हुए पापलो ने कहा कि तुम सब लोग अब कंट्री से बाहर चले जा यहाँ पर मैं हैंडल कर लूँगा जब बाद वरजिन्या को पता चली कि पाबलो की फैमिली इस कंट्री से दूर जा रही है तो डारिक लिए उशेपर्ड से मिलने के लिए आती है उसने कहा कि अगर पाबलो की फैमिली चलीगी तो सब लोग बहुत ज़्यादा ट्रबल में आ जाएंगे तुम्हें उन्हें जाने नहीं देना चाहिए उन्हें यही पर रोग लो पाबलो जब उन्हें कॉन्टैक करने की कोशिश करेगा तब तुम लोग उन्हें पकड सकते हो यही चीज फिर शेपड नहीं की पाबलो की वाइफ और बच्चों को जानन नहीं देते होस्टेश करकर उन्हें उन्हें रखा हुआ था पाबलो जब उन्हें कॉन्टैक करने की कोशिश करता है तो सारी बाते उनके उस सुन रहे थे पाबलो को जब एबात रियलाईस हुए तो उन्हें बहुत गाल्या देता है फोन ट्रैक करने से पहले ही दो मिनिट के अंदर उसने फोन रख दिया यानि कि उसकी लोकेशन वो ट्रैक नहीं कर पाए एक दिन पाबलो से रहा नी जाता वो अपने बेटों को कॉल कर देता है नीचे स्टीट्स में पुलीस की गाड़ी अल्रेडी खुम रही थी उसकी एप्रॉक्जिमेट लोकेशन वोने पता चलने लग गे तो वही पर वो घुमने लग गे लकिली एक पुलीस पाबलो को खिड़की में देख लेता है वो जल्दी से उसकी रूम में पहुँच गए और वही पर उसे मार डालता है वरजिनिया ने जो भी किया ये सब पाबलो के खिलाफ उसका बदला था मुवी के लास में जल्द के पाबलो के खिलाफ सब कुछ गवाई देने वाली थी वो शेपर से बात करती है कि पाबलो से वो प्यार करती थी पर वो जो भी करता था इन सब चीज़ों को हेट करती थी गलत चीज़ों का अंजाम बुरा ही होता है इसका है movie perfect example है इसी के साथ आज का वीडियो हम खतम करते हैं अगर आपको explanation अच्छा लगा तो please इसे like और comment जरूर कर दीजेगा बहुत सारे movies लेकर आता रहत हो तो please इस channel को subscribe कर दीजे और bell notification icon दोबना में मत भूलेगा हम विज़े मिलेंगे और एक दोबना में साथ तो please thank you और आप अपने आपको हैल रखें जल मिलेंगे आता रहती और-जठी यूले खापको झाल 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 झाल